हेलो गाइज, वेलकम तो आज चानल, साइंस अफ लाइफ फ्रेंड्स, लाइफ इस फुल अफ साइंस आप कहीं भी देख लीजिए चाहिए आपकी किच्छम हो या कोई भी टास्क हो, इटिंग हो सुवे से लेके राग तक, everywhere there is science So today, science of life has brought to you the science of green tea Yes, so आज के वीडियो में हम green tea के जितने भी benefits है, उसके side effects है और वो glowing skin में कैसे help करता है, यह सारे बाते हम डिसकस करेंगे Actually guys, लोग मुझे कभी कभी यह भी कहते हैं कि green tea के हमें सब benefits पता है हम green tea पीते भी हैं, लेकिन जब भी उसको पीते हैं, तो stomach ही को जाता है, burning sensation होती है या फिर छाले हो जाते हैं, या फिर constipation हो जाता है, nausea हो जाता है, means जी घबरारे लगता है तो यह सारे problems उनको होती है So let me tell you, इसका reason green tea पीना नहीं है इसका reason actually green tea को गलत ताइम पर और गलत तरीके से पीने की बज़ए है तो इसलिए in today's video, basically we are going to complete three main points green tea for the weight loss and green tea facial plus when and how to drink the green tea Yes, the most important question की कब और कैसे पीने इस green tea को ताकि इसके सारे benefits हमको मिल सकें So without wasting time, let's get started So the first point is that green tea for the weight loss Friends, actually, मैं हमेशा वीडियो में अपना personal experience आप से शेयर करते हूँ चाहे बात आपकी हो या मेरी हो आज की generation में 90% ladies working भी होती है हम multi-tasking होते हैं, हम job भी करते हैं, घर भी संभालते हैं family देखते हैं, बच्चों भी संभालते हैं और इन सब चीजों में, जो हमारी health है और हमारी skin है, वो सबसे ज़्यादा निगलेट होती है हम चाहते हैं, we all know the benefits of keeping our health in a good condition अगर हम अच्छे नहीं होंगे तो family को पॉन देखेगा प्लस हमारी skin के लिए, because हम job करते हैं, तो हमें अच्छी personality भी चाहिए, अच्छी skin चाहिए but this becomes a tedious task for us, कि हम इस चीज को maintain कैसे करें तो science के पास इसका best solution है और वो भी easy solution है that is the green tea yes, actually green tea is very rich in antioxidants and polyphenols antioxidants उसमें होते हैं, mainly catchants which is a fat burner जो आपकी बॉड़ी में जो belly fat है, hands पे जो fat ही खटा हो रखे हैं, आपे चिन पे हो रहे हैं जो extra fat है, उसको burn करता है plus आपकी metabolism rate को fast करता है, उसको boost करता है जिसके वज़े से आपका जो भी extra fat है, जो extra calories है वो burn हो जाती है, तो it is very good because it has antioxidants and polyphenols which is the fat burner but normally कुछ लोग ही सोचते हैं कि मैं तो already fit हूं, slim हूं तो मैं green tea की हो पीओं see green tea is not only for weight loss green tea से सिफ यही निये कि पतले होना है, इसलिए हूंको green tea पीने है, no it has ample of health benefits so let's discuss them one by one सबसे पहले, जो most important उसका use है, that is heart हमारा this heart is for yes, our heart is which are important. तोवे ह्साइज है ने हमारी फोड़ी के लिए न्यान है tur幾이 हमेरी दरी फारब। चेला हैं, यहांस ऐब से करने नोग हाथ सब लोग है प्रविद होल्य हमेःत लिए अबर्पी झाहिए अधने ह्साइज है प्रोड्लम्स नेक्स्ट बेनेफित ए ग्रीन थी का वह है हमारा ब्रेन हमें सब को पता है जो हमारी प्रेन है जो मेमरी है वह कितनी इंपोर्डेंट है और एक्चल जैसे एजिंग होती जाती है आपने सुना भी होगा इलजाइमर डिसीज के बारे में जिसमें मैमरी रॉस हो प्रेन को हिल्दी रखता है नेक्स्ट पेरिफिट ऑफ दी ग्रीन टी इस दाग्ड़ एंटी कैंसर प्रोपटी यस अच्छली आज की जो लाइस्टाइल है हमारी जो इटिंग हबिट्स है उसके वजए से जो हमारी जो सेल्स है हमारी बोड़ी परी सेल से बनी है तो जो से आज को अन्कंट्रोल वे में ग्रोग करने लग जाते हैं डिवीजियों होने लग जाता है जिससे कहीं अगर तूमर बन जाता है और बहुत ज़्यादा केसिस आपने सुने होंगी कि एंसर पहले बहुत कम लोगों को होता था लेकिन आज को एक नॉर्मल आम बीमारी हो चु वे स्धकिर दोना जिंच कंट्रोल वे मेर वार्दोड को चाहिए हो थे भीयुमारी में गंदूल के स्धी Fiona को भी एकिन गर भा क्रेंट के लिए और ने एखले में डावनालम फोर्य कि अनुर्ट भाomination कि अ इतना तो सबको पता होता है कि बहुत सारी बिमारिये जो है हमारे पूर डाइजेशन की वज़े से होती है अगर पेट खराब है हमारा डाइजेस्टिव सिस्टम हिल्दी नहीं है तो उससे रिलेटेड इकनी सारी बिमारिये हो जाती है So green tea is very helpful in keeping your digestive system healthy So आज के बाद अगर आपको कोई कहता हुआ सुने कि मैं तो fit हूँ, slim हूँ तो मुझे green tea नहीं पी नहीं है तो tell them the benefits of the green tea कि सिफ weight loss, obviously it has a very good role in the weight loss but it has other benefits also for your brain, it keeps your heart healthy, anti-cancer plus very healthy digestive system So my suggestion is that everyone should drink green tea twice a day Now the second important point is the green tea for the glowing skin Yes, guys if you are drinking green tea on the regular basis अपको automatically अपनी skin में healthiness एक glowing नजर आएगी Actually guys green tea has lots of antioxidants, especially EGCG These antioxidants actually are antimicrobial and anti-inflammatory So यह जितने भी skin की allergies और skin infections में उनको हो नहीं नहीं देते हैं उनसे continue fight करते रहते हैं तो जो भी skin problems are like acne, pimples, patchy skin, dull skin इन सबको यह fight करते हैं, आपके skin को tighten up करते हैं And it helps in your glowing skin अब यह तो बात हो गई, green tea, regular queenie की अब green tea का facial Actually market में green tea का facial बहुत कॉसली है तो मैं आपको इक simple सा, easy सा घर पे green tea का facial कैसे रसकते हैं वो अभी बताते हूं Basically, facial की क्या स्टेप्स होते हैं You all know, scrubbing, massaging and then face pack So first of all is the scrubbing Green tea scrub बनाने के लिए what you have to do जो green tea आपने पी है उस पा जो भी extract leaves का बचा है उन green tea को लीजिए और उसे थोड़ा सा honey mix कीजिए और grinder में उसका paste बना लेजिए अब यह जो paste इसको टू पार्ट में डिवाट करतो हूं तो एक पार्ट में आप एड़ी थोड़ी सी sugar और उसको फेस पे अप्लाई कीजिए It is a very good green tea scrub उसको 5 मिनट्स तर मसाज कीजिए and then wash off with the normal water आपको 10 मिनट्स तक अपने फेसमें से मसाज कीजिए and then wash off with the normal water तो instantly आपको फेसमें खुदको फील होगा और स्किन बहुत ही soft and plump आपको फील होगी But if you feel that malai is too oily for you, अगर आपको स्किन oily है तो no need to worry you can add milk powder into that तो green tea leaves का paste है honey है उसमें and add milk powder फिर उससे 10 मिनट्स से मसाज कर लेजिए definitely आपको instant results नजर आएगे and after washing that you can apply a normal face pack जो भी आपके घर में है you can apply that So friends this is a very easy green tea facial at home वैसे भी आप green tea पी रहे हैं तो वो जो leaves है वो ऐसे भी आप फेंके ये तो उसको utilize कीजिए और अपनी skin को और healthy बनाएगे and as I told you drink the green tea on the regular basis और ये जो facial है आप once in a week you can do that definitely आपकी health और आपकी skin दोनों को boost करेगी Now last but not least the most important question when and how to drink the green tea कब और कैसे पी हैं Actually गलत तरीके से जब drink आप लेते हैं तो उसके negative effects होते हैं उसके benefits मिलने की बजाय है उल्टा और negative effects हो जाते हैं for example acidity, burning sensation, छाले हो जाते हैं आपकी जो stomach की inner lining है उसमें inflammation हो जाती है ये सारी problems हो जाती है कुछ लोगों को constipation भी हो जाता है तो इसलिए green tea को सही time पर पीना बहुत सजोरी है Actually green tea is having the polyphenols example tannins तो ये जो polyphenols होते हैं ये acid release करते हैं तो इसलिए आपके stomach में acidity का amount increase हो जाता है और इसलिए आपको burning sensation फीर होती है So never ever drink the green tea empty stomach लोग normally सोचते हैं कि खाली पेट हम गरम गरम green tea पीलेंगे तो हमारा वेट लॉस बहुत जादा होगा ऐसा कुछ नहीं इसके उल्टा negative effects होंगे तो इसलिए early morning खाली पेट ना पीके उसको आप पीचिए after the meals और in between the meals खाने के बीच में या फिर खाने के आदे घंटे बाद उसको पीचिए तो उसके जितने भी benefits हमने अभी तक डिसकर्स की जितने भी health benefits है वो स्तारे आपको मिलेंगे अब आते हैं how to drink means P.A. कैसे है अच्छिए आपको गरम गरम ही पीने चाहिए अब नॉमली कुछ लो इसको जैसे चाय बनाते हैं उसी तरीके से बनाते हैं खूब उबालते हैं उसको दूब डालेंगे उसमें चीनी डालेंगे नेवर एड्ड मिल्क और शुगर इंद ग्रीन टी और उसको एकसे में बॉइल भी नहीं करना है तो यू can add 1 teaspoon honey into that. It will add flavor also और honey के benefits भी आपको मिलेंगे. So please drink green tea at least twice a day. Definitely it's going to improve your health as well as your skin. So keep watching the science of life for more videos.